हाय गाइस, तो फाइनली यहाँ पर Redmi 9 Prime डिवाइस के लिए एक one of the smoothest ROM आ चुकी है। जैसे यहाँ पर आप लोगों ने बोला था मुझसे कि भाई एक बहुत ही स्टेबल रोम बताओ जिससे हम MIUI से डायरेक्टली शिफ्ट कर सकते हैं एक ऐसी रोम पर जो हमारी डेली ड्राइवर बन सके। तो ये रोम जो आज मैं आपको बताने वाला हूँ ये है पिक्सल एक्सपीरियंस का नया प्लस एडिशन, जिसमें बहुत सारी चीज़ों को बहुत ज़्यादा इंप्रूव करा गया है। कुछ छोटी-छोटी चीज़ें और बातें मैं ज़रूर बताऊंगा, कैसे इंस्टॉल करना है ये भी बताऊंगा, क्या सावधानी बरतनी है ये भी बताऊंगा। तो वीडियो जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहने वाली है, स्मूथ है ये काफ़ी रोम, पूरी डिटेल में बात करेंगे इस वीडियो के अंदर। बाकी नया सेटअप कैसा लग रहा है ज़रूर बताना। So my name is Shourya Mahajan, you watch my channel, let's get started. बात करते हैं इस रोम के बारे में, तो भाई रोम जो है वो one of the stable ROM कह सकता हूँ मैं Redmi 9 Prime के लिए। इसमें ना तो आपको मेजर हीटिंग इशू मिलता है और ना ही कोई बैटरी ड्रेन इशू मिलता है। MIUI से काफ़ी एक ग्रेट जंप रहने वाला है अगर आप पहली बार पिक्सल रोम को यूज़ कर रहे हो। दूसरी चीज़, एक ऐसी रोम जो बहुत ज़्यादा स्टेबल है और डेली अपडेट्स को सपोर्ट करती है। सेटिंग्स के अंदर जैसे मैं यहाँ पर जाऊँगा, अबाउट फोन के अंदर जैसे यहाँ पर मैं जाऊँगा, एंड्रॉइड 13 का सपोर्ट आपको देखने को मिलता है विद मे 5 सिक्योरिटी पैच। और उसके साथ साथ ये जो एंड्रॉइड 13 है ना, इसके अंदर आपको कुछ इस तरीके की और भी मस्त मस्त चीज़ें देखने को मिल जाती हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें तो आपको देखने को मिलती हैं इस रूम के साथ में, लेकिन उसके साथ साथ यहाँ पर आपको जो एक और बड़ा चेंज देखने को मिलता है वो है इसकी बैटरी में। जी हाँ, बैटरी यूसेज भी अगर आप देखोगे तो ये आपको वो प्रोवाइड करेगा, लेकिन उसके साथ साथ यहाँ पर ये रोम जो है ये आपको यहाँ पर अडेप्टिव प्रेफरेंसेस भी प्रोवाइड करती है, जिससे आप एक्सटेंड कर सकते हो अपनी बैटरी लाइफ। तो इसका भी सपोर्ट आपको देखने को मिलता है और ये एक रोम को बहुत ज़्यादा स्टेबल भी बनाता है। उसके साथ साथ यहाँ पर अगर आप देखोगे तो आपको यहाँ पर जो डिस्प्ले है वहाँ पर आपको brightness level, lock screen, screen time out, dark theme और भी बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे और ऑटो रोटेट का फीचर भी देखने को मिलेगा जो बहुत ज़्यादा स्मूथ है और ईजिली वर्क भी करता है। उसके साथ साथ अगर मैं यहाँ पर दिखाऊँ आपको तो यहाँ पर आपको ये जो परफॉर्मेंस मिलती है ना, ये रूम में बहुत ज़्यादा अच्छी मिलती है। मैक्सिमम आपको वन लाख थर्टी सिक्स थाउजेंड के आसपास मिलता है, एवरेज वन लाख एट थाउजेंड और मिनिमम नाइन्टी थ्री थाउजेंड का मिलता है। ड्रेन आपको मुझे लगता है कि ज़्यादा दिख रहा होगा, पर ये डेली यूसेज में इतना यहाँ पर जस्टिफाई नहीं करता। लेकिन उसके साथ साथ एक चीज़ बड़ी वाली और बता दूं कि ये रोम ना गेमिंग सेंट्रिक रोम बिल्कुल नहीं है। इसके अंदर जो वेंडर और कर्नल्स हैं वो इतने मतलब वो कैपेबल नहीं है कि आपको एक बेस्ट परफॉर्मेंस के गेमिंग प्रोवाइड कर सकें, लेकिन आप कस्टम कर्नल्स और वेंडर्स डालकर अपनी गेमिंग परफॉर्मेंस भी बूस्ट कर सकते हो। जी हाँ, वो भी आप बूस्ट कर सकते हो। उसके साथ साथ यहाँ पर आपको कंट्रोल सेंटर लेटेस्ट वाला देखने को मिलता है और इस तरीके का आपको यहाँ पर एनिमेशन भी देखने को मिलती है। लेकिन बड़ी बात यह है कि गूगल स्लाइड्स के अंदर भी आपको कोई किसी भी तरीके का लैग देखने को नहीं मिलता। ये बहुत ज़्यादा स्मूथ वर्किंग है। उसके साथ साथ यहाँ पर अगर आप इसको प्ले स्टोर ओपन करोगे तो प्ले स्टोर में जो लोग लैग फेस कर रहे थे उनको वो भी अब फेस नहीं होने वाला, ये भी बहुत ज़्यादा स्मूथ कर दिया गया है। वन ऑफ द स्मूथेस्ट तो यहाँ पर कोई भी चीज़ नहीं होती, लेकिन आईओएस को छोड़कर यहाँ पर ये रोम उससे मतलब गूगल पिक्सल का जो डिवाइसेस होते हैं उनके अंदर जो स्मूथनेस मिलती है उससे थोड़ा सा मैच ज़रूर कर सकती है। रोम मतलब काफ़ी ज़्यादा स्टेबल है, मेरे कहने का मतलब ये है। उसके बाद यहाँ पर अगर मैं देखूँ, यहाँ पर एक और मेरे पास स्क्रीनशॉट है, लाइक लाइक हाँ ये अगर आप देखोगे तो इसके अंदर ना आपको यहाँ पर अनलिमिटेड फोटो स्टोरेज का देखने को मिल जाता है। वीडियोस एट नो चार्ज, आप अनलिमिटेड फोटोज और वीडियोस इसमें स्टोर कर सकते हो। तो इसमें इसका भी सपोर्ट, अनलिमिटेड स्टोरेज का भी सपोर्ट मिलता है। उसके साथ साथ यहाँ पर अगर आप इमेजेस देखो तो एक चीज़ और मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि इसमें ना इमेजेस में यहाँ पर आपको पहली बात फाइल्स का सपोर्ट मिलता है, ठीक है। तो इमेजेस के अंदर अगर आप देखोगे तो मैंने यहाँ पर ये इसका जीपीयू और मल्टी कोर दोनों का ही मैंने यहाँ पर पूरा सिंगल कोर और मल्टी कोर का मैंने स्कोर ले रखा है। तो 413 और 1330 आपको देखने को मिलता है। मुझे लगता है कि ये MIUI से काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, 13 से तो ऑब्वियसली बढ़िया ही रहेगा। 14 अभी आया नहीं है, जब आएगा तब देखेंगे, लेकिन हाँ अच्छा आपको मिलता है और एंड्रॉयड 13 मिलता है, इसलिए ये ज़्यादा बढ़िया है उससे। उसके बाद यहाँ पर कैमरा अगर मैं आपको दिखाऊँ तो वो परफेक्टली वर्किंग इसमें आपको देखने को मिलता है, लेकिन इसमें पॉइंट नाइन एक्स में ये थोड़ा ब्लर हो जाता है। मैक्रो है आई थिंक ये, जी हाँ मैक्रो हो सकता है, पर ये प्रॉपरली वर्क इतना नहीं करता। लेकिन वन एक्स और पॉइंट सिक्स यहाँ पर आपको बढ़िया देखने को मिल जाते हैं। वीडियोज़ में आपको स्मूथनेस पूरी मिलती है, लेकिन एक एक्स-, एक्स्ट्रा फीचर जो आपको मिलता है वो है कि यार यहाँ पर आपको स्टेबिलिटी के ऑप्शन मिलते हैं। स्टेबिलिटी का ऑप्शन कैसा है मैं आपको दिखाता हूँ भाई। सेटिंग्स के अंदर ना आपको मिलता है अनेबल वीडियो स्टेबलाइजेशन, जो आपको यहाँ पर देखने को मिलने वाला है। तो ये कुछ छोटी-छोटी चीज़ें बढ़िया आपको देखने को मिलती हैं इस रूम के अंदर। बाकी हाँ, अगर आप गेमिंग खेलोगे तो इतना ज़्यादा मेजर डिफरेंस आपको नहीं मिलेगा। 45 से 46 FPS तो आपको मिलने ही वाली है। जी हाँ, आपको प्योर 60 FPS नहीं मिलेगी, लेकिन 45 से 46 FPS आपको मिल जाएगी। कभी-कभी 55 मिल जाएगी। ये पूरा आपकी बैटरी के टेम्पर भी डिपेंड, डिपेंड रहता है। जितना ज़्यादा हीट होता जाएगा FPS उतना ज़्यादा ड्रॉप होता जाएगा इसके, इसके अंदर। लेकिन हाँ, हीट जब ज़्यादा नहीं करता है तो FPS में थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ आप कर सकते हो, लेकिन वेंडर और कर्नल चेंज करने के बाद में ये भी बूस्ट हो जाएगा। बाकी वीडियो कैसी लगी हो ज़रूर बताना। DOWNLOAD LINK मैंने आपको प्रोवाइड कर दिया गया है और वहीं पर आपको डेवलपर के क्रेडिट भी मिल जाएंगे। वीडियो पसंद आई तो लाइक ज़रूर करना। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए। जय हिंद, जय भारत।